अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल कुवैत खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज की वीडियो में कुवैत से सबसे पहली जो खबर आ रही है, कुवैत की बहुत ही बड़ी कंपनी, आप लोगों ने नाम सुना होगा, लुलु हाइपर मार्केट। इसके बारे में दोस्तों आप जानते होंगे कि लुलु हाइपर मार्केट जो है बहुत ही बड़ी ये चेन है। तो कुवैत लुलु हाइपर मार्केट की तरफ से बाईसवां एनिवर्सरी सेलिब्रेशन किया गया है कुवैत में। जैसा कि वीडियो के स्क्रीन पे दोस्तों आप देख सकते हैं, बहुत बड़ा सा केक वहाँ पे मंगवाया गया और बहुत सारे अधिकारी जो थे बड़े बड़े, उन सभी लोग वहाँ पे शिरकत फरमाए थे। The event also launch in a week long anniversary sale promotion. दोस्तों ये इसे इवेंट को लॉन्च करने का मकसद ये भी था कि प्रमोशन भी इसका किया जा सके। बहुत सारी चीज़ों पे लगभग सेवेंटी परसेंट का डिस्काउंट दिया जा रहा है, यानी मान के चलिए कि इस किसी सामान का दाम है सौ के डी, तो आपको सिर्फ देना पड़ेगा तीस के डी, यानी पूरा का पूरा सत्तर के डी का आपका बचत होगा। मैं दोस्तों मिसाल के तौर पे आपको समझाया हूँ। तो जो भी भाई लोग आप लोग अभी कुवैत में लेना चाहते हो सामान वगैरह, बहुत सारे आइटम्स है, बहुत सारे कैटेगरी वगैरह हाइपर मार्केट में जाके ले लीजिए। बहुत चीज़ों में आपको दोस्तों छूट वगैरह जो है वो दी जा रही है कुवैत के हाइपर लुलु हाइपर मार्केट कंपनी की तरफ से। अगली जो अपडेट आ रही है, MOH refute rumours on non availability of antibiotic. साथियों, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से बताया गया है कि एक वहाँ पे अफवाह उड़ाई जा रही है कि वहाँ पे र्यूमर उड़ाया जा रहा है कि एंटीबायोटिक्स कुवैत में एमओएच के पास बिल्कुल भी नहीं है। ये सोशल मीडिया में साथियों काफ़ी ज़्यादा ये अफवाह उड़ाई जा रही है। तो एमओएच की तरफ से साफ तौर पे ये कह दिया गया है कि ये बिल्कुल गलत बात है। जो भी एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत है कुवैत में, चाहे वो किसी भी कैटेगरी के लोग हों, किसी भी कैटेगरी के मरीज़ हों, सभी का सभी दोस्तों एंटीबायोटिक जो है पूरी तरह से हॉस्पिटल्स वगैरह में मौजूद है। घबराने की ज़रूरत नहीं है। और सोशल मीडिया पे बिल्कुल भी ये सब अफ-, अफवाहों को शेयर करने के लिए मना किया गया है। ना ही आपको अफवाह वाली पोस्ट को शेयर करना है, ना ही दोस्तों किसी चीज़ को आपको शेयर करना है। यदि आप ऐसे करते हो तो पकड़े जाने पर आपको कानूनी कार्रवाई की जा सकती है फेक न्यूज़ फैलाने के आरोप में। अगली जो खबर दोस्तों आ रही थोड़ी बुरी खबर है। वीडियो उसमें दोस्तों जिनकी आप फोटो देख रहे हैं, पहले मैं इसको बताता हूँ उसके बारे में। साथ ही इनका इंतकाल हो चुका है, यानी इनकी डेथ हो चुकी है। तो ये फॉर्मर कुवैत थे, यानी ये इंडिया के रहने वाले थे, पर ये कुवैत में रह रहे थे। इसको कहा जाता है कुवैत बेस्ड इंडियन। इनका नाम था डॉक्टर मिर्ज़ा मिर्ज़ा उमैर बैग, जो कि लखनऊ के रहने वाले थे। इनका इंतकाल हो चुका है। ये सीनियर साइंटिस्ट थे department of environmental science, Kuwait institute of scientific research centre में। बहुत ही बड़ी दोस्तों ये अधिकारी थे और काफ़ी समय से कुवैत में ये काम कर रहे थे। फिलहाल साथियों इनका इंतकाल हो चुका है। साथियों इंतकाल होने का रीज़न साथियों मैं आपको बता दूं, ये काफ़ी दिनों से बीमार चल रहे थे, इसकी इलाज वगैरह चल रही थी। तो साथियों इनको, इनको इंडिया भेजा गया था, यानी वो इंडिया अपने मर्जी से गए थे और इंडिया के लखनऊ में वहाँ पे इन, इनका इंतकाल होने की दोस्तों खबर जो है वो निकल कर फिलहाल अभी आ रही है। तो इनका नाम था डॉक्टर मिर्ज़ा उमैर, जिनका इंतकाल हो चुका है। तो भाइयों ये यदि कोई आपके मन में सवाल हो, कोई जानकारी चाहते हो कुवैत के रिलेटेड, मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं कोशिश करूंगा आप लोगों का सवालों का जवाब देने के लिए। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।